Hello दोस्तों and welcome back to our channel and this video is sponsored by psychostore.in। यहाँ आपको काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। प्रोडक्ट्स जैसे कि टी शर्ट, मग, पोस्टर, जो कि आपको ज़रूर से बाई करने चाहिए। यहाँ आपको Pokemon के प्रोडक्ट्स भी देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको बाई करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, एक बार से इस वेबसाइट को ज़रूर से चेक करना, काफ़ी औसम वेबसाइट है। So let's begin our video. So दोस्तों, अगर आप Pokemon को जानते हो तो Pokemon को कैच करने वाली pokeball के बारे में भी ज़रूर से जानते होंगे। सो आज हम उसी pokeball के बारे में बात करने वाले हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा कितनी पोकेबॉल्स के बारे में जानते हो? 10, 20, 25। बट नहीं यार, आज हम बहुत आगे जाने वाले हैं। आज हम 50 पोकेबॉल्स के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों को तो ये यकीन नहीं हो रहा होगा कि 50 पोकेबॉल्स कैसे हो सकते हैं, बट जी हाँ, आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। सो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है वीडियो के रिसर्च के लिए। सो इसी वजह से वीडियो को लाइक कर देना, लाइक हम रखते हैं 14K like का, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। So let's begin. सो दोस्तों यार, हमारी इस लिस्ट में नंबर 50 पे जो pokeball आती है वो है गोल्ड बॉल। ये बॉल यार कुछ ज़्यादा स्पेशल pokeball नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी pokeball है जिसके ऊपर गोल्ड कलर का पेंट कर रखा है। ये pokeball से कोई Pokemon पकड़े या ना पकड़े, बट इससे यार लोग ज़रूर बेवकूफ़ बन जाते हैं, जिस प्रकार जेम्स बेवकूफ़ बना था। आपको याद ही होगा, ये pokeball सिर्फ और सिर्फ हमको एनिमे सीरीज़ में ही देखने को मिलती है। नंबर 49 पर आती है डायमंड बॉल। ये भी हमको एनिमे सीरीज़ में देखने को मिली है म्याउथ के पास्ट में। यानी कि यार एक लेडी होती है, बहुत ज़्यादा रिच लेडी, जिसके पास एक pokeball होती है जिसमें डायमंड ही डायमंड होते हैं, यानी कि काफ़ी महंगी pokeball है ये, इसको हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। नंबर 48 पर आता है स्टार्टर pokeball. ये pokeball भी काफ़ी ज़्यादा रेयर है, ये सिर्फ प्रोफेसर ओ के पास हमने अभी तक देखी है, जिसके ऊपर स्टार्टर Pokemon का नेम होता है, जैसे कि चार्मेंडर, बल्बासोर, स्क्वाइटल, तीनों का नेम इस पर लिखा हुआ है। और नंबर 47 पर आता है लव बॉल। ये पिंक कलर की pokeball है जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार है और इससे अगर आप Pokemon को कैच करोगे तो आपकी और उनकी फ्रेंडशिप अच्छी हो सकती है। नंबर 46 पर आती है फिशिंग बॉल, यानी कि इतनी अच्छी pokeball ये है नहीं, because ये टीम रॉकेट ने एक स्पेशल कॉन्टेस्ट के लिए बनाया था। नंबर 45 पे है नेस्ट बॉल। नेस्ट बॉल या लोअर Pokemon को कैच करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है, यानी कि जिनके लेवल कम होते हैं वो Pokemon इससे आराम से कैच हो जाते हैं। जो भी है, ज़्यादा अच्छी pokeball नहीं है, that's why ये नंबर 45 पे है। नंबर 44 पर आता है पेस्टर बॉल। पेस्टर बॉल हमको सिर्फ और सिर्फ Pokemon स्नैप गेम में अपीयर होते हुए दिखाई गई है, वरना इसका कोई भी यूज़ नहीं है। नंबर 42 पर आता है स्पॉट बॉल। स्पॉट बॉल भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, इसको आप जोटो नेशनल पार्क में यूज़ कर सकते हो बग कॉन्टेस्ट में। नंबर 41 पर आता है रॉकेट बॉल। ये रॉकेट बॉल काफ़ी अच्छा है, ब्लैक एंड वाइट कलर का इसका कलर कॉम्बिनेशन धमाल का है और ऊपर से इसके ऊपर रॉकेट का लोगो भी बना हुआ है। नंबर 40 पर आता है रिपीट बॉल। ये pokeball काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा अगर आप कोई सेम Pokemon को कैच करते हो। Pokemon जैसे कि स्पिंडा, अगर आप स्पिंडा के अलग अलग पैटर्न को कैच करना चाहते हो तो आप रिपीट बॉल को यूज़ कर सकते हो। नंबर 39 पर आती है लेग बॉल। लेग बॉल काफ़ी अच्छी बॉल है, इसको हमने एनिमे सीरीज में देखा था, मिस्टी एस ने यूज़ किया था सी किंग कॉम्पिटिशन जोडो रीजन में। फिर आती है नंबर 38 पे लेटियोस एंड लेटियास में जो विलन थी जिन्होंने दो pokeball का यूज़ किया था, वो दोनों pokeball आती है नंबर 38 पर। वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल pokeball थी because यार विलन के पास थी और यार विलन के पास थी मतलब ये pokeball कुछ स्पेशल बन जाती है। नंबर 37 पर आती है सफारी बॉल। सफारी बॉल किसको नहीं पसंद यार, सफारी बॉल की बात ही कुछ और है। सफारी बॉल आप सफारी जोन में यूज़ कर सकते हो बिना Pokemon को डैमेज किए, because वहाँ पे Pokemon को डैमेज करना अलाउ नहीं है। बस यार pokeball फेंकते जाओ फेंकते जाओ, आपकी किस्मत होगी तो Pokemon आपके पास आ जाएगा, वरना नहीं आएगा। नंबर 36 पे आती है टाइपिंग बॉल। टाइपिंग बॉल यार बिल्कुल अलग pokeball है जो कि हमको Pokemon एडवेंचर्स नाम का कोई गेम था, आपकी स्क्रीन पे आई गया होगा, उसमें देखने को मिली थी। तीन तीन कलर है इसमें। नंबर 35 पर आता है डायनामैक्स बॉल। जी हाँ दोस्तों यार लेटेस्ट सोर्ड एंड सीरीज़ में हमने इस pokeball को देखा है और भाई साहब कमाल की pokeball है, बहुत बड़ी pokeball है, साइज़ में काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, पिंक कलर की pokeball है। ये pokeball तो सबके पास होनी चाहिए। नंबर 34 पर आती है कैच रेस pokeball. ये pokeball भी काफ़ी ज़्यादा औसम है because ये हमने Pokemon की मूवी पावर ऑफ अस में देखा था। एक रेस कंपटीशन हो रहा था जिसमें एस ने इसको यूज़ किया था। वाइट एंड ब्लू कलर की pokeball है, काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश pokeball मुझे लगती है और यार शानदार pokeball है। नंबर 33 पर आती है आइटम बॉल। ये हमने एनिमे और गेम्स दोनों में देखा है, यानी कि अगर आपने गेम्स खेला होगा तो आपको पता होगा आपको जगह जगह पे एक pokeball दिखती है जिसके अंदर आइटम होता है, वही बॉल आती है हमारी लिस्ट में नंबर 33 पर। नंबर 32 पर आती है team rocket prize master Pokeball, यानी कि अभी latest series sword and shield में टीम रॉकेट कुछ स्पेशल टाइप की पोकेबॉल्स का यूज़ कर रही है। यार इसी pokeball की मदद से यार जैसी जेम्स या ग्याराडोस टायरेंटार जैसे स्ट्रॉन्ग Pokemon का यूज़ कर रही है, यानी कि यार ये pokeball सच में काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग pokeball है, इसी वजह से हमने इसको लिस्ट में रखा है। नंबर 31 पर आता है जाइंट बॉल। ये जाइंट बॉल भी हमको एनिमे सीरीज में ही देखने को मिला था और मैं पहले बता देता हूँ ये जाइंट बॉल सच में काफ़ी ज़्यादा औसम है because इसको यार पुराने ज़माने में यूज़ किया जाता था, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। नंबर 33 पर आती है लग्जरी बॉल। लग्जरी बॉल यार काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट लेवल प्राप्त करता है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट pokeball है, यानी कि देखने से लग्जरी लगती है, रॉयल pokeball है, यानी कि यार बहुत महंगी pokeball भी है, हर कोई इसको भी अफोर्ड नहीं कर सकता। नंबर 29 पर आती है मून बॉल। मून बॉल जो pokeball है यार, जो Pokemon मून स्टोन से इवॉल्व होते हैं उसको आप इससे आराम से कैच कर सकते हो। फॉर एग्जांपल क्लिफेरी, क्लिफेरी को आप इस pokeball से आराम से कैच कर सकते हो। नंबर 28 पर आती है लुकोकस बॉल। लुकोकस जो बॉल है वो नाइन टेल्स की pokeball है और ये 200 या 300 साल पुरानी pokeball है। नंबर 27 पर आता है ग्रीन बॉल। ग्रीन बॉल एक मिस्टीरियस pokeball है जो कि हमको Pokemon के फर्स्ट एपिसोड में देखने को मिली थी। इसका क्या राज है किसी को नहीं पता, बट फैंस मानते हैं कि ये सफारी बॉल हो सकती है।
नंबर 26 पर आता है क्विक बॉल। क्विक बॉल जो है उसका हाईएस्ट सक्सेस रेट है। जब आप वाइल्ड Pokemon का एनकाउंटर करोगे तो इसका सबसे ज़्यादा सक्सेस रेट है सारी pokeball में से। और नंबर 25 पर आती है ल्यूर बॉल। ल्यूर बॉल को हमने एनीमे सीरीज़ में भी देखा था, एस एंड मिस्टी ने यूज़ किया था टोटोडाइल को कैच करने के लिए, यानी कि फिशिंग रोड से जो आप Pokemon को कैच करते हो उन Pokemon को आप इससे आराम से कैच कर सकते हो। नंबर 24 पर आता है फास्ट बॉल। फास्ट बॉल जो pokeball है, यानी कि जो Pokemon काफ़ी ज़्यादा फास्ट भागते हैं उनको आप इससे आराम से कैच कर सकते हो, जैसे कि पोनीटा हो गया, रेपिडेस हो गया, डिओक्सी का स्पीड फॉर्म हो गया, उसको आप इससे आराम से कैच कर सकते हो। नंबर 23 पर आती है पोकेलेंटिस बॉल। ये जो pokeball है वो एक राजा की pokeball है जो कि एस्को किंगडम में मिली थी और ये सच में काफ़ी ज़्यादा औसम pokeball है। नंबर 22 पर आती है ओल्ड pokeball, यानी कि पुराने ज़माने में इसको यूज़ किया जा सकता था। हमने इसको सेल्बी वाली मूवी में देखा है कि यार किस प्रकार यार छोटे प्रोफेसर ओक इसका यूज़ कर रहे थे। वाह, छोटे प्रोफेसर ओक, क्या शब्द दिया यार मैंने, मज़ा आ गया। <laughs> नंबर 21 पर आता है लेवल बॉल। लेवल बॉल जो pokeball है वो काफ़ी ज़्यादा खास रहेगा आप सभी के लिए, यानी कि आपकी टीम में कोई हाई Pokemon है लेवल में और आप उससे किसी लोअर Pokemon को कैच कर रहे हो, सो यार ये pokeball आपको लोअर Pokemon कैच करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। नंबर 20 पर आती है ड्रीम बॉल। ड्रीम बॉल एक मिस्टीरियस pokeball है, यानी कि यार गेम्स में जब आप एंट्री फॉरेस्ट में जाओगे तब यार आपके बैग में अपने आप ये ड्रीम pokeball आ जाएगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस बात है। तो क्या इसमें जादू हो सकता है? जादू यार क्या कर रहे हो यार, मिस्टीरियस pokeball तुम्हारे पास कहाँ से आई? जोक तो हो गया, अब आगे बढ़ते हैं यार। नंबर 19 पर आती है पिकाचू बॉल। पिकाचू बॉल किसको नहीं पसंद यार, इतनी धमाकेदार बॉल जिस पे यार एक इलेक्ट्रिक का साइन बना हुआ है। पिकाचू की मिस्ट्री बॉल काफ़ी ज़्यादा खास है, यानी कि इसको हम मिस्ट्री बॉल भी बोल सकते हैं। नंबर 18 पर आता है नेट बॉल। नेट बॉल काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा अगर आप इससे बग टाइप और वाटर टाइप Pokemon को कैच करते हो। नंबर 17 पर आता है फ्रेंड बॉल। फ्रेंड बॉल नाम से आप समझ गए होंगे, आपके और आपके Pokemon के बीच इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडशिप इंक्रीज करेगा ये pokeball. नंबर 16 पर आता है हील बॉल। इसको हमने गेम्स और एनीमे दोनों में देखा है। जब आप किसी Pokemon को कैच करते हो तब उसकी एचपी काफ़ी कम हो जाती है, यानी कि यार हील बॉल से आप किसी भी लोअर Pokemon को कैच करते हो, यानी कि उसकी एचपी कम होती है, उसकी एचपी को अपने आप ये हील कर देता है, यानी कि नर्स जोई का कुछ काम ही नहीं है। बाय बाय नर्स जोई यार। नंबर 15 पर आता है डाई बॉल। डाई बॉल यार अंडर वाटर Pokemon को कैच करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अंडर वाटर Pokemon जैसे कि यार सार्पिडो हो गया, गियाराडोस हो गया, उनको कैच करने में काफ़ी ज़्यादा खास रहेगी ये। 14 पर आता है बीस्ट बॉल। बीस्ट बॉल भी काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार Pokemon है। अल्ट्रा बीस्ट Pokemon को आप इससे कैच कर सकते हो, जैसे कि एस ने भी किया था। और ये pokeball गेम्स और एनिमे में दोनों में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। और अगर आप इससे कोई दूसरे Pokemon को कैच करते हो जैसे कि नॉर्मल Pokemon को, तो ये ज़्यादा हेल्पफुल नहीं देगा आपको। नंबर 13 पर आता है क्रिस्टल बॉल। क्रिस्टल बॉल जो हमको है एनिमे सीरीज में देखने को मिला था क्रिस्टल ओनिक्स वाले एपिसोड में। ये pokeball सच में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। नंबर 12 आता है सिंपल pokeball, यानी कि बिल्कुल नॉर्मल बॉल, ज़्यादातर ट्रेनर्स इसी का यूज़ करते हैं।
नंबर 11 पर आता है प्राइमरी बॉल। प्राइमरी बॉल जो pokeball है वो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा pokeball है। ये आपको आराम से पोकेमार्ट में मिल जाएगा। वाइट कलर का pokeball है जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा शानदार pokeball बनाता है। नंबर 10 पर आता है चेरिश बॉल, जिसको आप यार एक स्पेशल ओकेजन पे यूज़ कर सकते हो और इसको स्पेशल ओकेजन पे ही यूज़ करने के लिए बनाया गया है। पूरा रेड कलर का pokeball है जो कि इसको और भी ज़्यादा अच्छा बना देता है। नंबर 9 पर आता है ग्रेट बॉल। ग्रेट बॉल से आप किसी भी Pokemon को कैच करोगे तो सिंपल pokeball से ज़्यादा चांसेस होंगे कि वो आपके पास आ जाए। नंबर 8 पर आता है हैवी बॉल। हैवी बॉल यार सबसे ज़्यादा यूजफुल होगा जब आप किसी हैवी Pokemon को कैच करोगे। हैवी Pokemon जैसे कि स्नोलैक्स, ग्राउडोन, अगर आप इन Pokemon को कैच करते हो हैवी बॉल की मदद से तो वो जल्दी कैच होंगे। नंबर 7 पर आता है टाइमर बॉल। टाइमर बॉल यार जल्दी जल्दी यूज़ करो, मज़ा आएगा। मजाक कर रहा हूँ, जो भी pokeball है अच्छी pokeball है। नंबर 6 पर आता है डस्क बॉल। डस्क बॉल को आपको रात में यूज़ करना चाहिए because यार रात में अंधेरा होता है। जब आप अंधेरी जगह पे इस pokeball का यूज़ करोगे तो आपके ज़्यादा चांसेस होंगे Pokemon को कैच होने के, यानी कि केव वाले Pokemon को आप इससे आराम से कैच कर सकते हो, जैसे कि डिगलेट। नंबर 5 पर आता है अल्ट्रा बॉल, यानी कि ग्रेट बॉल से भी ज़्यादा चांसेस है कि आपके Pokemon कैच हो जाए अगर आप अल्ट्रा बॉल को यूज़ करते हो। नंबर 4 पर आता है डार्क बॉल। सच में ये pokeball काफ़ी ज़्यादा डार्क है। इस pokeball को हमने सेल्बी वाली मूवी में देखा था, विलन ने इससे तबाही मचा दी थी। अगर आप किसी भी Pokemon को डार्क pokeball से कैच करते हो तो भाई साहब वो Pokemon इविल बन जाता है, बिल्कुल डेविल Pokemon बन जाता है और उसको कुछ भी याद नहीं रहता। नंबर 3 पर आता है जीएस बॉल। जी हाँ दोस्तों, जीएस बॉल। आपने कभी सोचा था जीएस बॉल में क्या है? जी हाँ, जीएस बॉल में सेल भी है, काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस pokeball है, तो that's why काफ़ी ज़्यादा फेमस भी pokeball है, तो इसलिए इसको मैंने रखा है नंबर 3 पर। नंबर 2 पर आता है मास्टर बॉल। मास्टर बॉल तो भाई कमाल की pokeball है, 100% कैच रेट है। बट यार ये नंबर 2 पे कैसे आया? ये तो सबसे पावरफुल pokeball है, बट ऐसा नहीं है, मास्टर बॉल से भी एक ज़्यादा पावरफुल pokeball है, वो नंबर 1 पे है। बट पहले मास्टर बॉल के बारे में सुन लो। आप यार किसी भी लेजेंडरी या फिर मिथिकल Pokemon को आराम से कैच कर सकते हो मास्टर बॉल की मदद से, तो मास्टर बॉल को जरूर से यूज़ करना। और नंबर 1 पर आता है म्यूटू pokeball, यानी कि क्लोन बॉल। म्यूटू की ये pokeball यार किसी pokeball को भी कैच कर सकती है। आप यार Pokemon की तो उम्मीद करो ही मत यार, ये किसी pokeball को भी साफ साफ कैच कर सकता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसने पिकाचू को भी कैच किया हुआ है, तो आप सोच सकते हो क्लोन बॉल बेस्ट क्यों है। That's why clone ball को मैंने रखा है नंबर 1 पर। आपके हिसाब से नंबर 1 पे कौन सी pokeball आनी चाहिए थी, कमेंट करो एंड पोके का आंसर दो एंड बाय बाय यार।